हमेशा देखा गया है कि बच्चों के साइंस में मार्क्स कम आते हैं। प्री बोर्ड में एक्चुअल में मार्क्स आते क्यों कम है? हमेशा टीचर जो होता है बहुत ही स्ट्रिक्टली कॉपी चेक करता है। पहले चीज़ें जानी, हमेशा ये देखा गया है जिस बच्चे के 80 में से 50 मार्क्स आ रहे थे, 40 मार्क्स आ रहे थे, वो हमेशा 90% के ऊपर क्या आता है, मार्क्स गेन करता है आपके Board Exam में। पहली चीज़, आप हमेशा इस दिमाग, इस चीज़ को अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि बोर्ड का पेपर बहुत ही टफ आता है, पहली चीज़, ठीक है। आपको कुछ चीज़ें पता नहीं चल रहे हैं, अगर आप उस चीज़ को फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपके साइंस में बहुत ही अच्छे मार्क्स आने वाले हैं। आपको पता है साइंस में, साइंस का जो पेपर होगा वो आपका 80 मार्क्स का होगा और 20 मार्क्स आपको स्कूल की तरफ से दिया जाएगा। अब इसमें आपके तीन पार्ट बनेंगे, एक फिजिक्स बनेगा, केमिस्ट्री बनेगा, बायो बनेगा, ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, क्लियर। अब देखो आपको क्या करना है, हम लोगों ने एक सीरीज़ लाई थी बीच में, एक, एक दिसंबर से लगभग आज 15 जनवरी है, अगर यहाँ से लेके यहाँ तक काउंट करो तो 45 डेज होते हैं। अगर 10 क्वेश्चन को करो तो 450 क्वेश्चन को ऑलरेडी हम लोगों ने सॉल्व करा दिया है। आपको केवल व केवल इन्हीं साढ़े चार सौ क्वेश्चनों को अपने आप बढ़िया से रजाई में बैठ के देखना है। जैसे ही आप क्या करोगे, जब साढ़े चार सौ क्वेश्चन को देख लोगे तो डेफिनेटली आप कोई भी सैम्पल पेपर उठाइएगा, कोई भी सैम्पल पेपर, उसके पाँच सेट पेपर, ठीक है, पाँच सेट पेपर को कैसे लगाइएगा, स्टार्टिंग के दो सेट पेपर, ठीक है, अगर आपके सेवेंटी परसेंट भी हो जा रहे हैं तो ठीक है, बढ़िया है, ओवरऑल बहुत बढ़िया है। और उसके बाद ट्राई करिएगा जो क्वेश्चन आपके नहीं आ रहे हैं उनको, उन चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़िए। उन चैप्टर को आप बहुत अच्छे से जब पढ़ेंगे तो डेफिनेटली जो अगला जो सैम्पल पेपर होगा, सैम्पल पेपर नंबर थर्ड, उसमें आप ट्राई करिए कि 85% आपके क्या हो, मार्क्स गेन हो, ठीक है। हमेशा ये देखिएगा बच्चों के दिमाग में एक कॉन्सेप्ट रहता है, बोर्ड के जब सैम्पल पेपर होते हैं या फिर कहा जाए जो हम लोग सैम्पल पेपर परचेज कर रहे हैं उसमें और करके भी क्वेश्चन होता है, उन और करके क्वेश्चन को भी आप सॉल्व करेंगे, पहली चीज़, ठीक है। तो फिर धीरे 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 आपके क्या होंगे, एक्यूरेसी मेंटेन हो जाएगी। तो इस तरीके से आपके साइंस में बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। एक मेन कॉन्सेप्ट क्या बताना है, सिर्फ एक मेन कॉन्सेप्ट ये बताना है कि जो लोग, हम लोगों ने एक दिसंबर से लेके अभी तक एक साइंस की क्विज चला रहे हैं, दस क्वेश्चन, दस मिनट में दस क्वेश्चन, उसको आप कंप्लीट वे में देखिए, वो सफिशियंट है, ठीक है, आपके साइंस पेपर के लिए, बोर्ड के लिए।